हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम ADANI GROUP से रिलेटेड बात करने वाले हैं, क्योंकि वो एक और नई कंपनी को खरीदने जा रहे हैं। ठीक है, अब वो कौन सी कंपनी को खरीदने जा रहे हैं, वो कौन सी इंडस्ट्री से बिलोंग करती है, ये सब चीज़ हम इसी वीडियो में कवर करने वाले हैं। और उसी के साथ साथ सबसे पहले मार्केट देख लेते हैं हमारा। तो मार्केट अगर आप देखेंगे दोस्तों तो मार्केट 18,000 के ऊपर आ चुका है, लेकिन वो जैसे ही ऊपर आया दोस्तों वैसे ही पूरी तरीके से साइलेंट हो चुका है। ठीक है, अभी समय हो रहा है करीबन ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट, पूरी तरीके से मार्केट साइलेंट हो चुका है। हमारा सत्रह हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये पैंतीस पैसे का प्रीवियस क्लोज था, अठारह हज़ार चौवालीस रुपये पर ओपन होता है, वहाँ से मात्र बीस इक्कीस पॉइंट हाई लगाता है और लो लगाता है अठारह हज़ार पंद्रह रुपये का। मार्केट पूरी तरीके से साइलेंट हो चुका है, लेकिन पाँच दिन में मार्केट में जो रिकवरी आई बहुत अच्छी देखने को मिली, लगभग पौने तीन परसेंट तक। ठीक है, और जो कल दोस्तों हमारा सीपीआई इन्फ्लेशन का नंबर आया जो लगभग सात परसेंट के आसपास का हमें देखने को मिला, उसका भी आज मार्केट पे कोई भी असर नहीं देखने को मिला, क्योंकि हमारा मार्केट तो दोस्तों इस चीज़ को ऑब्जर्व कर लेता है, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं, हमारे यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है, हमारे इन्फ्लेशन से हमारे मार्केट को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों यूएस से इस प्रकार की न्यूज़ नहीं आना चाहिए। अगर यूएस से इन्फ्लेशन बढ़ने की न्यूज़ आ जाती है, ठीक है, तो वो पूरे ग्लोबली मार्केट में प्रेशर डालेगा और उसमें हमारा मार्केट भी चपेट में आ जाएगा, क्योंकि दोस्तों वो काफ़ी बड़ी इकोनॉमी और जीडीपी है, काफ़ी बड़ा दोस्तों वो मार्केट है। और साथ में देखने वाली बात ये रहेगी कि फिर पॉवेल साहब, पॉवेल साहब दोस्तों काफ़ी अग्रेसिव तरीके से रेट को हाइक करेंगे, जो सभी जगह के मार्केट के लिए अच्छी बात नहीं रहेगी। ठीक है, तो हमारा मार्केट एक बार फिर से 18,000 क्रॉस कर चुका है। अब देखते हैं वो 18,000 के लेवल के ऊपर कब तक टिकता है। ठीक है, क्या एक बार फिर से यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आएगी या नहीं, या मार्केट का जो 18,600 का हाई है वो ब्रेक होगा या नहीं, ये देखने वाली बात है। मार्केट के रिलेटेड जैसा भी अपडेट आएगा हम आपको प्रोवाइड जरूर करेंगे, तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले जो शेयर का प्राइस है ना, जिस कंपनी को वो खरीदने जा रहा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। उससे पहले बताना चाहूँगा दोस्तों, देखिए ADANI GROUP क्या कर रहा है। ADANI GROUP जो है वो अग्रेसिव तरीके से बिजनेस कर रहा है, बहुत ही अग्रेसिव तरीके से। काफ़ी ज़्यादा कर्जा है उसके ऊपर दोस्तों बैंकों का, सभी को पता है। न्यूज़ भी आई थी कि ये अगर डेट अगर फेल हो जाता है कोई सी भी कंपनी से तो ADANI GROUP पूरी तरीके से ख़त्म हो सकता है। और ऐसे ही करते करते दोस्तों जो अदानी जी है, ठीक है, गौतम अदानी जी, वो देश के नंबर वन दोस्तों रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं, एशिया में भी नंबर वन पे आ गए हैं, दुनिया में तीसरे नंबर पे आ गए हैं। मतलब इतनी रफ्तार से दोस्तों उन्होंने ग्रो किया है, इतनी रफ्तार से उन्होंने ग्रो किया है। और वो क्या कर रहे हैं दोस्तों, बने बनाए बिजनेस को खरीद रहे हैं। अभी आपने देखा होगा एनडीटीवी में उनतीस परसेंट का स्टेक खरीद लिया, छब्बीस परसेंट के लिए ऑफर फॉर सेल निकाल दिया, ठीक है। उसके साथ ही आपने देखा एसीसी हो गया, एसीसी के बाद दोस्तों अंबुजा सीमेंट हो गया, उनमें भी काफ़ी ज़्यादा वो इन्वेस्टमेंट कर करके उनमें भी उन्होंने स्टेक को परचेस कर लिया, ठीक है। सीमेंट इंडस्ट्री में भी उन्होंने इंटर कर लिया है, एनर्जी सेगमेंट में भी इंटर कर लिया है। साथ में अगर हम बात करें तो बाकी बिजनेस प्रीवियस के उनके है, मीडिया इंडस्ट्री में भी दोस्तों वो ए, मतलब अपना स्टेक ले चुके हैं और उसमें भी उसने बिजनेस करना चालू कर दिया है। अब दोस्तों एक और नए सेगमेंट में वो क्या कर रहे हैं, एंट्री कर रहे हैं, जिसके कारण आप देख सकते हैं कि कंपनी तो बहुत छोटी सी है। जैसे ही दोस्तों इसमें ADANI GROUP का नाम जुड़ा, Stock रॉकेट बन गया पाँच परसेंट के आसपास का, चौरानवे रुपये के आसपास Stock दोस्तों हमें क्या कर रहा है, ट्रेडिंग करते देखने को मिला है। पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा है। पाँच दिन में आप देख सकते हैं बारह साढ़े बारह परसेंट Stock भाग चुका है। एक महीने में Stock दोस्तों बावन तिरपन परसेंट Stock भाग चुका है। और यहाँ पर ओवरऑल का परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल भी कंपनी पसंद नहीं आएगी, क्योंकि दोस्तों कंपनी का हालत जो है वो बहुत बुरा हमें देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कहाँ से कहाँ तक कंपनी आ गई थी, लेकिन अब एक बार फिर से ये रॉकेट बनने लगी है। क्यों? क्योंकि कंपनी का दोस्तों जो नाम जुड़ा है ADANI GROUP के साथ, जिसके कारण दोस्तों इस कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो रॉकेट बनते हमें देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो हम किस कंपनी की बात करें, हम बात करें दोस्तों डीबी रियलिटी लिमिटेड। मतलब दोस्तों जो प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट जो इंडस्ट्री है, सेक्टर है, उसमें दोस्तों अब हमारे को ADANI GROUP भी इंटर करते देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो इस कंपनी को वो खरीद सकते हैं, ये न्यूज़ हमें निकलते देखने को मिल रही है और ये रिपोर्ट के माध्यम से न्यूज़ सामने आ रही है। ठीक है, तो ये नहीं है कि जैसे इसके साथ नाम जोड़ रहा है तो आपको इस शेयर को खरीदना है, ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों। ठीक है, ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। पहले न्यूज़ को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ और ये अपडेट हमें दोस्तों 12 सितंबर मतलब कल का देखने को मिल रहा है। अदानी रियलिटी, अदानी रियलिटी कंपनी है, ठीक है, अदानी की। और उसके साथ ही अगर आप देखेंगे, मैं विलय, विलय के खुलासे पर डीबी रियलिटी में अपर सर्किट, अदानी की एक और कंपनी मतलब बैंक डोस से लिस्टिंग, लिस्टिंग की तैयारी। मतलब दोस्तों जिस प्रकार से कंपनी इसको खरीद सकती है उसके बाद वो लिस्ट हो सकती है मार्केट में। क्यों? अगर इस कंपनी को दोस्तों खरीद लेता है अदानी रियल एस्टेट तो ये कंपनी तो मार्केट में लिस्ट नहीं है, लेकिन इसके नाम से दोस्तों ये कंपनी मार्केट में लिस्ट हो जाएगी, क्योंकि ये कंपनी मार्केट में लिस्ट है। ठीक है, जब इसका मर्जर हो जाएगा तो अदानी रियलिटी के नाम से दोस्तों ये कंपनी मार्केट में फिर जानी जाएगी। नीचे पूरा डिटेल में हम न्यूज़ को देख लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ADANI GROUP की रियलिटी कंपनी अदानी रियलिटी में मुंबई डीबी रियलिटी का विलय हो सकता है। इसकी जानकारी सामने आने के बाद डीबी रियलिटी के शेयर में शेयर में खरीदारी बढ़ी और बीएसई पर Stock का जो प्राइस है वो नब्बे रुपये के आसपास आ गया, पाँच पर के परसेंट का अप, अपर सर्किट लगा के। अदानी रियलिटी ADANI GROUP की लग्जरी अगर हम बात करते हैं रेसिडेंशी और कमर्शियल प्रॉपर्टी इकाई है। अदानी रियल्टी में विलय की यह जानकारी ऐसे समय में आई सामने आई है जब गोदरेज प्रॉपर्टी के साथ डीबी रियल्टी की बातचीत आगे नहीं बढ़ी। मतलब दोस्तों जो हमारे गोदरेज प्रॉपर्टी, ठीक है, वो सबसे नंबर वन पोजीशन पे प्रॉपर्टी इंडस्ट्री में या रियल एस्टेट में काम करने में। इसके साथ भी दोस्तों उसकी बातचीत चली थी, किसकी, डीबी रियल एस्टेट की, ठीक है। लेकिन वहाँ पर कुछ गड़बड़ी हुई थी, वो मैं वीडियो के आखिरी में बताऊंगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, ठीक है। वो चीज़ मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन पूरे देखिए अदानी रियल एस्टेट में विलय पर हो रही बातचीत क्या है ये देख लेते हैं। तो विलय की जानकारी द हिंदू बिजनेस लाइन के, के बिजनेस डेली की रिपोर्ट में सामने आई है, ठीक है। मनी कंट्रोल इस रिपोर्ट की सत्यता की पुष्टि नहीं कर सकता है क्योंकि रिपोर्ट के माध्यम से ये न्यूज़ सामने आ रही है। और प्रोजेक्ट के लिए बड़ी मात्रा में फंड की ज़रूरत है, इसके चलते वह एक साझेदारी की तलाश में है और इसके लिए उसने अदानी रियलिटी से बेहतर लग रहा है, मतलब ADANI GROUP जो है वो बेहतर लग रहा है यहाँ पर डील करने से रिलेटेड। उसके साथ ही देखें, यह विलय प्रोसेस रियल एस्टेट सेक्टर में यह सबसे बड़ी डील में शुमार हो सकती है। मतलब अभी तक दोस्तों रियल एस्टेट सेक्टर में इतनी बड़ी डील नहीं हुई है और इसके, इसके पूरा होने पर अदानी रियलिटी की मार्केट में लिस्टिंग हो सकती है, ठीक है, क्योंकि अदानी रियलिटी जो है दोस्तों वो मार्केट में लिस्ट नहीं है, वो डीबी रियलिटी की जगह आ सकती है। डीबी रियलिटी का विलय अदानी रियलिटी में होने पर इसका नाम अदानी रियलिटी रहेगा। डीबी रियलिटी घरेलू मार्केट में लिस्टिंग है, यानी कि विलय के बाद अदानी रियलिटी अपने घरेलू इक्विटी मार्केट में लिस्ट हो जाएगी, जो मैं आपको बता रहा हूँ। जानकारी के मुताबिक अदानी डीबी रियलिटी में निवेश कर सकते हैं, यानी कि नए शेयर जारी होंगे। नए शेयर जारी होंगे तो दोस्तों शेयर होल्डर को कुछ मिल सकता है शायद, जो नॉन मतलब मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने से पहले ही जिसने अदानी रियलिटी में इन्वेस्टमेंट करके रखा है। अब देखिए, अदानी की एक कंपनी से पहले ही साझेदारी है इस कंपनी के साथ। आप यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, डीबी रियलिटी मुंबई की है और इसके प्रोजेक्ट महालक्ष्मी रेसकोर्स, बेक्सी और अंधेरी के ग्रैंड मराठा होटल के नज़दीकी चल रहे हैं। इसके करीब दो दर्जन प्रोजेक्ट में के पोर्टफोलियो में अधिकतर मुंबई है और कंपनी मतलब अधिक से अधिक जो इनके प्रोजेक्ट है वो मुंबई में चल रहे हैं इस कंपनी के, किसके, डीबी रियलिटी के। और कंपनी को इससे पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए के सप्लायर की उम्मीद है। रिपोर्ट के मुताबिक पैंतीस सौ करोड़ के बीकेसी क्या बेकेसी प्रोजेक्ट में डीबी रियलिटी से पहले ही ADANI GROUP के होम के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। गुड होम जो एक गुड होम्स करके कंपनी है ADANI GROUP की, उसके साथ ही मिलकर दोस्तों क्या कर रही है, काम कर रही है। मतलब देखा जाए तो दोस्तों पहले से इनकी काफ़ी बातचीत हो चुकी है, अब मतलब आखिरी पड़ाव पे दोस्तों ये जो डील है वो चल रही है, ऐसा सामने आ रहा है, ठीक है। तो ये अगर डील होती है दोस्तों तो ADANI GROUP की कंपनी हो जाएगी और अदानी का दोस्तों एक और मार्केट में दोस्तों क्या हो जाएगा, आ, मतलब एक और नया मार्केट कैप्चर हो जाएगा, क्योंकि अदानी जिस प्रकार से दोस्तों बिजनेस में पैसा बहा रहा है, वैसा दोस्तों डी डीबी रियलिटी की जो कंपनी अगर इनके हाथ लग जाएगी तो इनके जितने भी दोस्तों प्रोजेक्ट है वो पहले सबको ख़त्म करेगा। कंपनी की कंडीशन और अच्छी हो सकती है अगर इस नाम से वो मार्केट में आ जाती है, क्योंकि दोस्तों ये कंपनी का बिजनेस और ये कंपनी का बिजनेस प्लस हो जाएगा, मतलब मर्ज हो जाएगा दोनों का, तो इसका भी फ़ायदा शेयर में होगा, ठीक है। और इसका तो ऑलरेडी Share market में लिस्ट है ये, मतलब दोस्तों ये कंपनी जो डीबी रियलिटी है ये आगे जाके फ्यूचर में काफ़ी अच्छी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर एक सबसे बड़ी समस्या है दोस्तों, सबसे बड़ी क्या समस्या है अब उस चीज़ को ध्यान से समझिएगा। देखिए लाइव मिंट की साइट के ऊपर मैंने आप लोगों को लाया हूँ। यहाँ पर देखिए जो गोदरेज प्रॉपर्टी है वो 10 परसेंट का स्टेक खरीदने जा रहे थे डीबी रियलिटी में 400 करोड़ के आसपास का, ठीक है। कितना ये पूरी ऑफिशियली न्यूज़ आ चुकी थी गोदरेज प्रॉपर्टी की तरफ से भी और डीबी रियलिटी के भी तरफ से, ठीक है। और ये न्यूज़ कब का है, ये न्यूज़ आप देखिए, ये न्यूज़ हमें देखने को मिल रहा है चार फरवरी का, चार फरवरी का ये न्यूज़ हमें देखने को मिल रहा है। अब मैं गोदरेज प्रॉपर्टी के Stock के ऊपर आप लोगों को लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर देखिए गोदरेज प्रॉपर्टी की साइड मतलब जो चार्ट है उसके ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ। यहाँ पर आप देखिए समय क्या दिख रहा है आपको, 25 जनवरी 2022। डील का न्यूज़ कब आया था, 4 फरवरी, ठीक है। तो जब Stock यहाँ पर ट्रेड कर रहा था 1-2 फरवरी के आसपास, 2 फरवरी को Stock सत्रह सौ बयासी रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। जैसे ही दोस्तों एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को एक्वायर करने जा रही थी, मतलब दोस्तों एक अच्छी कंपनी जो मार्केट की लीडर है, जो एक बेकार कंपनी को एक्वायर करने जा रही थी या पार्टनरशिप करने जा रही थी, जो बिल्कुल भी दोस्तों गोदरेज प्रॉपर्टी के शेयर होल्डर स्टेक होल्डर को अच्छा नहीं लगा, उन्होंने फटाफट से माल को बेचना चालू किया। सात सौ बयालीस, सात सौ बयासी रुपये से Stock दोस्तों कहाँ पर आ गया आप देखिए, सात सौ बयासी रुपये के अंदर से Stock इतना टूटना चालू हुआ, इतना टूटना कि वो तेरह सौ चौहत्तर रुपये पर आ गया लगभग लगभग एक महीने के अंदर अंदर। इतनी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली, इतनी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिले ना दोस्तों, प्रॉफिट बुकिंग आया। तो प्रॉफिट बुकिंग आने का सबसे बड़ा कारण यही देखने को मिला था, ठीक है, कि बेकार कंपनी से एक अच्छी कंपनी हाथ मिलाने जा रही है तो उसकी कंडीशन वो भी बेकार कर सकती है, ठीक है। छोटी कंपनी दोस्तों एक अच्छी कंपनी की भी कंडीशन बेकार कर सकती है, ये हमें देखने को मिल रहा था न्यूज़, ठीक है। उसके तुरंत बाद जैसे चार तारीख को काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी एकदम शार्पली, आप देख सकते हैं यहाँ पर। उसके साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी बेकार न्यूज़ हमें आते देखने को मिली थी, शेयर में भी गिरावट, ये न्यूज़ भी काफ़ी बेकार। देन उसके बाद गोदरेज प्रॉपर्टी की तरफ से दोस्तों दो से तीन दिन के अंदर ही अंदर एक बड़ा अपडेट फिर से आता है। क्या अपडेट आता है अब वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए उस न्यूज़ को जानने के लिए मैं द इकोनॉमिक टाइम की साइट के ऊपर आप लोगों को लाया हूँ। उसके तुरंत बाद मतलब एक दो दिन के बाद ही बाद दोस्तों न्यूज़ आता है कि गोदरेज प्रॉपर्टी दोस्तों ये जो डील करने जा रहा था है इसको कॉल ऑफ कर दिया है, मतलब दोस्तों ये डील को कैंसिल कर दिया है। क्यों? क्योंकि उनके शेयर में काफ़ी भारी भरकम गिरावट देखने को मिल रही है, जिसके कारण उनके शेयर होल्डर को लॉस हो रहा है, उनके शेयर होल्डर काफ़ी परेशान हो रहे हैं और उनके शेयर होल्डर दोस्तों इस डील को सही नहीं समझ रहे हैं। ठीक है, जो न्यूज़ है ना वो आप देखिए कितना समय है, वो पाँच फरवरी, मतलब तुरंत एक दिन बाद ही दोस्तों ये न्यूज़ सामने आते देखने को मिली थी। मतलब दोस्तों एक अच्छी कंपनी की जो कंडीशन है छोटी कंपनी बेकार कर सकती है। तो क्या ADANI GROUP के साथ भी ऐसा होगा या नहीं दोस्तों? ठीक है, जो अदानी रियलिटी कंपनी है, ठीक है, क्या उसकी भी बारह बजा सकता है दोस्तों डीबी रियलिटी? ये देखने वाली बात होगी। खैर ये तो पूरी कंपनी खरीद रहे हैं, लेकिन दोस्तों जब दोनों के बीच मतलब इसका जो लॉस है, ठीक है, इसका लॉस जब इसका लॉस जब एक अच्छी कंपनी के लॉस में दर्ज होगा, ठीक है, तो उस कंपनी का भी प्रॉफिट मार्जिन नीचे आएगा, जिसके कारण दोस्तों हो सकता है कि ADANI GROUP को भी दिक्कत आ सके। ठीक है, तो ये एक नॉलेजेबल आप लोगों के लिए वीडियो था दोस्तों। ठीक है, डील हो रहा है जहाँ तक ठीक है, सब चीज़ सही चल रही है, लेकिन दोस्तों जो अच्छी कंपनियां रहती है अगर आप उसको खरीदोगे, उसका एक्वायर करोगे तो सही रहेगा, लेकिन एक बेकार कंपनी को एक अच्छी कंपनी खरीदने जाएगी तो डेफिनेटली Stock का प्राइस तो गिरेगा। मैं बोल रहा हूँ अगर दोस्तों अदानी, अदानी जो रियलिटी कंपनी है उसका अगर Stock market में लिस्ट होता तो उसमें भी काफ़ी बारह बजी हुई पड़ती आज की डेट में, मतलब Stock में काफ़ी बड़ी गिरावट आज हमें देखने को मिल सकती थी। खैर वो Stock लिस्ट नहीं है मार्केट में, ठीक है, अगर मर्ज हो जाता है तो ये कंपनी के नाम से दोस्तों वो Stock फिर मार्केट में लिस्ट हो जाएगा। खैर देखने वाली बात है कि आगे क्या होने वाला है। लेकिन गोदरेज प्रॉपर्टी तो दोस्तों नाम सुनते से ही दोस्तों Stock में गिरावट आया, जिसके कारण Stock दोस्तों काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली, जिसके कारण गोदरेज प्रॉपर्टी जो कंपनी है वो दोस्तों अपनी डील से पीछे हटते देखने को मिली थी। ठीक है, खैर वहाँ तो उन्होंने सही किया, लेकिन ADANI GROUP किस प्रकार से आगे करता है वो देखने वाली बात रहेगी। ठीक है, तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पर से बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।